Welcome to the channel guys. तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि TDA 2030 4.1 amplifier board की वायरिंग हम कैसे कर सकते हैं। इसका प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन जो है वायरिंग का आज हम देखने वाले हैं। तो इससे पहले गाइज मैंने एक वीडियो जो है TDA 2030 board पे जो है ऑलरेडी एक अपलोड किया है, जहाँ पे जो है मैंने प्रॉपर इसके डिटेल्स में जो है ऑल कनेक्शंस कैसे फाइंड आउट करने हैं उसके ऊपर जो है वो वीडियो बनाई है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो पहले जाके वो वीडियो देखिए, उसका लिंक मैं आइदर डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा या फिर आई बटन में दे दूँगा। और जो है उसको देखने के बाद आपको प्रैक्टिकली पूरा नॉलेज आ जाएगा कि किस प्रकार से जो है कनेक्शन हम कर सकते हैं। और इस वीडियो में जो है आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा तो आपका नॉलेज जो है वो टोटली बूस्ट हो जाएगा इस, इस टाइप के जो है 4.1 Amplifier Board को लेके। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले गाइस, अगर आप मेरे वीडियोस देखते हैं, आपको वीडियो अच्छे लगते हैं तो please do like share and subscribe to my YouTube channel. इससे क्या है, हमें थोड़ी सी मोटिवेशन मिलती है और नए नए वीडियोस बनाने का थोड़ा सा हमको एक्साइटमेंट रहती है। तो चलिए गाइस मूव ऑन करते हैं हमारे वीडियो की तरफ। तो देखिए गाइस यहाँ पे बोर्ड में आपको सिंपली मैं बता देता हूँ स्टार्टिंग में बहुत से पहले यहाँ पे स्पीकर्स लिखा हुआ है, उसके पीछे जो वायरिंग दिखाई दी है वो स्पीकर्स के लिए होती है। आइदर आप आगे से कनेक्शन कर सकते हैं या फिर पीछे से कर सकते हैं। यहाँ पे डायोड के बाजू में आपको तीन पॉइंट दिए हुए हैं। यहाँ पे जो है हमारा सीधा सीधा ट्रांसफार्मर का कनेक्शन होगा बारह जीरो बारह का थ्री एम्पियर में। यहाँ पे देखिए यूएसबी लिखा है, मतलब हमारी जो यूएसबी ब्लूटूथ किट है उसको पावर देने के लिए यहाँ पे अठहत्तर जीरो पाँच जो है यहाँ पे आईसी रेगुलेटेड आईसी रहती है। तो यहाँ पे जो है इसका पहला पॉइंट जो है पावर इनपुट होती है, मतलब बोर्ड में से इसमें 12 वोल्ट जाएगा। बीच में का जो पिन होती है वो ग्राउंड होती है। तीन थर्ड पिन जो होती है वो हमारे लिए 5 वोल्ट का सप्लाई देती है। मतलब हमको कनेक्शन जो करने हैं वहाँ पे बीच वाले पिन पे जो है ग्राउंड का कनेक्शन करना है और लास्ट वाले पिन पे जो पॉजिटिव 5 वोल्ट का कनेक्शन करना है, और वो जो केबल होता है वो हमारी ब्लूटूथ आईसी में जाता है। ठीक है, उसके बाद जो है यहाँ पे आप साउंड का लिखा हुआ देख सकते हैं, चैनल 3 लिखा हुआ है। तो साउंड मतलब यहाँ से जो है हमें इनपुट करना है, जो हमारी यूएसबी ब्लूटूथ किट होती है, इस यूएसबी ब्लूटूथ किट के कनेक्शन जो है पोटेंशियोमीटर में और पोटेंशियोमीटर से लेके यहाँ के साउंड के कनेक्शन में जो जाएंगे, जहाँ से हम इसको वॉल्यूम कन्वर्ट कर मतलब वॉल्यूम कंट्रोल कर पाएंगे, उस टाइप के कनेक्शन जो है यहाँ से होता है। मतलब साउंड इनपुट और वॉल्यूम कंट्रोल यहाँ से हो जाता है। उसके बाद में गाइज आप यहाँ पे देख रहे हैं वूफर लिखा है और वूफर के इसमें 1 2 3 पॉइंट दिए हुए हैं। अगर वूफर लिख के 3 पॉइंट दिए हुए हैं मतलब वहाँ पे जो है 3 वायर का कनेक्शन होगा कुछ इस टाइप का। तो वहाँ से जो है आप एक पोटेंशियोमीटर लगा के वूफर का साउंड कंट्रोल कर सकते हैं। अगर यहाँ पे अगर 2 डॉट होते 3 जगह पे, 3 डॉट होने के जगह पे अगर यहाँ पे 2 डॉट्स होते तो वहाँ उसका मतलब होता आप जो है वहाँ पे अपना।
आठ इंच का वूफर कनेक्ट करेंगे। पर यहाँ पे आपको तीन डॉट मिल रहे हैं, मतलब यहाँ पे जो है आपका पोटेंशियोमीटर कनेक्ट होगा। ये छोटी छोटी जो बारीक आपको मैं डिटेल्स बता रहा हूँ, इसको ध्यान में रखिए। इसी तरह से हर बोर्ड में जो है सिंपल लॉजिक अप्लाई होता है। तो इसके बाजू में ही देखिए यहाँ पे जो दो पॉइंट दिए हुए हैं, ये जो है हमारे वूफर के लिए, क्या क्योंकि यहाँ पे जो है दो होल्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं जहाँ पे वूफर के दो जो है वायर के कनेक्शंस होंगे। तो चलिए गाइस फटाफट हम मूव ऑन करते हैं, स्टार्टिंग करते हैं हमारे स्पीकर के कनेक्शन से। तो इसको जैसे स्पीकर के पीछे हम पलटाएंगे, यहाँ पे देखिए हमारे स्पीकर के कनेक्शन है। तो इसमें से दोनों में से मैं खाली गाइस एक ही, मतलब यहाँ पे चार स्पीकर कनेक्शन करने के लिए दिए हैं, पर मैं उसमें से जो है खाली दो ही स्पीकर कनेक्ट करने वाला हूँ। तो चलिए फटाफट जो मैं इसके दो, ये देखिए यहाँ पे तीन वायर आपको देखने को मिलेंगे, एक जो है हमारा ब्लैक वायर, एक ब्राउन वायर और एक रेड वायर। तो हमारा ब्राउन और ये जो वायर रेड वाला है ये हमारे स्पीकर के लिए, और हम ये दो जो आप एक ब्लैक कलर देख रहे हो ये जो है हमारा, तो ये हमारा कॉमन वायर है। तो चलिए इसको जो कनेक्ट करते हैं। तो इस टाइप से जो है हमारे दो स्पीकर मैंने ले लिए हैं और इन दोनों स्पीकर का देखिए ब्लैक कलर का कॉमन का जो है मैंने कॉमन कर दिया है। तो चलिए इसको जो है यहाँ पे कॉमन कर देता हूँ। तो कॉमन करने के बाद ये हमारा ब्लैक का कॉमन कनेक्शन हो गया। और अभी हमारे पास जो है ये दो स्पीकर के दो जो है वायर यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे रेड दोनों। तो एक ब्राउन में कनेक्ट कर दूंगा इस तरीके से और एक कनेक्ट कर दूंगा इस रेड में। तो इस तरीके से जो है गाइस हमारे स्पीकर के कनेक्शन जो है कंप्लीट हो गए हैं। अभी स्पीकर के कनेक्शन के बाद गाइस हम जो है कनेक्शन करने वाले हैं हमारे वूफर के। तो यहाँ पे देखिए वूफर लिखा हुआ है जो यहाँ पे पोटेंशियोमीटर कनेक्ट होगा, उसके पीछे जो है आपको ये सी एन टू मतलब चैनल टू दिखाई दे रहा है। तो इसको हम अगर पलटेंगे तो यहाँ पे देखिए दो सेम कलर कोड के आपको वायर मिलेंगे जो आई सी के पिन नंबर वन टू थ्री फोर में से जो है निकल रहे हैं दो आई सीज के। तो यहाँ पे जो है हमारे वूफर के कनेक्शन हो जाएंगे। तो चलिए फटाफट जो है मैं यहाँ पे, ये हमारा आठ इंच का वूफर है और यहाँ पे जो है इसके दो वायर्स आपको दिखाई दे रहे होंगे। इस टाइप से जो है वो दो वायर जो है हम कनेक्ट कर लेंगे कुछ इस प्रकार से। तो ये हो गए हमारे वूफर के कनेक्शन। तो यहाँ पे जो है हमारा वूफर कनेक्ट हो गया है। तो ये हो गए हमारे वूफर के कनेक्शन। अभी वूफर के कनेक्शन के बाद हम मूव ऑन करते हैं गाइस हमारे साउंड के कनेक्शन पे। तो साउंड के कनेक्शन हमको किस तरह से करने चलिए देखते हैं।
तो गाइस अभी वूफर के कनेक्शन होने के बाद अभी हम कनेक्शन करेंगे साउंड के। तो इस यहाँ पे देखिए साउंड लिखा है, इसको जब हम पीछे से देखेंगे तो देखिए साउंड के पीछे जो आपको तीन वायर्स देखने को मिलेगी। तो ये तीन वायर्स में से गाइस आप देख पा रहे होंगे, एक जो है ऑरेंज है, एक येलो है और एक जो है हमारी ब्लैक है। तो यहाँ पे ब्लैक वायर जो है हमारा ये जो है ग्राउंड का है। तो देखिए इस टाइप का सिक्स पिन पोटेंशियोमीटर आपको लेना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए ये लेफ्ट चैनल हो गया, राइट चैनल हो गया, हमारा ग्राउंड हो गया। तो लेफ्ट राइट दोनों चैनल को एक साथ कंट्रोल करने के लिए आपको इस टाइप का सिक्स पिन पोटेंशियोमीटर लेना पड़ेगा, या फिर डुअल चैनल पोटेंशियोमीटर भी आप इसको बोल सकते हैं। फोर्टी सेवन के में लिया है आप, फोर्टी सेवन फिफ्टी या फिर हंड्रेड किलो ओम में भी इसको जो है ले सकते हैं, कोई इशू नहीं पड़ता है। तो इसके कनेक्शंस जो है देखिए सीधा सीधा ये ब्लैक का जो आप कनेक्शन देख पा रहे हैं ब्लैक वायर का, इसको हम सीधा सीधा सोल्ड कर लेंगे पोटेंशियोमीटर की तीन नंबर की पॉइंट पे। देखिए ये हमारा हो गया point number one, point number two, point number three. तो पॉइंट नंबर वन पे जो है हमारा इनपुट आता है, मतलब ब्लूटूथ मॉड्यूल जो है उसके जो आ, राइट और लेफ्ट चैनल जो होता है वो यहाँ पे राइट और उसके पीछे लेफ्ट कनेक्ट होता है। ये हमारा आउटपुट होता है, मतलब यहाँ से जो है हमारा बोर्ड में जाएगा, ठीक है। मतलब बोर्ड में से जो दो वायर आए हैं वो यहाँ पे बीच में कनेक्ट हो जाएंगे middle of the potentiometer point पे। और थर्ड वाला जो होता है हमारा पोटेंशियोमीटर, यहाँ पे जो है हमारा ग्राउंड का कनेक्शन होता है। तो चलिए फटाफट जो है पहले ग्राउंड का कनेक्शन हम जो है कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए इस टाइप से जो है हमने यहाँ पे हमारा ग्राउंड का कनेक्शन कर लिया है, तो आप देख पा रहे हैं ग्राउंड का। उसके बाद में जो हमारे ये लेफ्ट और राइट दो चैनल आप देख पा रहे होंगे, तो उसमें से जो है लेफ्ट राइट चैनल में से पहला हम चैनल जो है ऊपर में सोल्ड कर देंगे। आप कहाँ पर भी कोई भी कनेक्शन यहाँ पे जो है कर सकते हैं, इसका कोई मतलब राइट और लेफ्ट का कोई इतना इशू नहीं रहता है। ये हो गया हमारा येलो का, और उसके बैक साइड में जो है हम कनेक्शन करेंगे हमारा दूसरे चैनल का जो हमारा, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे गाइस, यहाँ पे जो है जो तीन वायर्स का जो बंच यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, ब्लैक वाला जो हमने थर्ड मतलब हमारे ग्राउंड पे कनेक्शन कर दिया है, उसके बाद येलो वाला जो है वो बीच में कर दिया है, और ऑरेंज वाला है जो उसके पीछे में जो है मतलब बीच में का जो है वो डिफाइन करता है कि यहाँ से जो है किट में जो है इनपुट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये कनेक्शन हो गया। उसके बाद में जो हमारा ब्लूटूथ का जो ये थ्री पिन कोर वायर होता है, इसको अभी इस इसी से जो है हमारा इसमें जो है इनपुट आएगा। तो इसको कैसे कनेक्ट करते हैं, देखिए इसमें भी जो तीन वायर दिए हुए हैं उसमें से जो मिडल ऑफ द वायर जो होता है वो होता है हमारा ग्राउंड का। तो इसमें भी हमने देखिए यहाँ पे ग्राउंड कनेक्ट कर लिया, अभी उसके पीछे में जो एक, एक हमारा पॉइंट बाकी है वहाँ पे जो है हम सबसे पहले ग्राउंड कनेक्ट कर लेंगे। तो कुछ इस तरीके से जो है हम यहाँ पे हमारा देखिए मैं इसको जो है सोल्डर कर देता हूँ इजी वे में। तो कुछ इस तरीके से गाइस यहाँ पे सोल्ड हो जाएगा हमारा, अगर आपको दिख रहा होगा तो ठीक है। इस तरीके से सोल्ड हो गया हमारा यहाँ पे ग्राउंड का। और अभी हमारा ये जो दो चैनल्स आपको दिखाई दे रहे हैं, मतलब ये दो वायर जो है ये लेफ्ट और राइट के चैनल्स है, तो इनको हम सोल्ड कर देंगे हमारे पॉइंट नंबर वन पे, ठीक है। सॉरी ये थोड़ा सा यहाँ पे लग गया था, तो इनको हम सोल्ड करेंगे हमारे। तो अभी हमारे ये फर्स्ट नंबर के दो जो पॉइंट्स है वहाँ पे जो है हम इस जो है ब्लूटूथ मॉड्यूल के जो कनेक्शन की जो ये केबल है यहाँ पे इसको कनेक्ट कर देंगे। देखिए कुछ इस तरीके से ये यहाँ पे हम कनेक्ट कर लेंगे एक पॉइंट और उसके बैक साइड में कर देंगे हम एक पॉइंट। तो ये हो गया हमारा, देखिए इस टाइप से जो है हमारा वॉल्यूम पोटेंशियोमीटर कनेक्ट हो गया है। और ये जो हमारा केबल कनेक्शन आप देख पा रहे होंगे ये सीधा सीधा जाएगा हमारे इस टाइप से जो है ब्लूटूथ किट में, ठीक है। तो हमारा ब्लूटूथ किट का कनेक्शन और वॉल्यूम का कनेक्शन जो है इस टाइप से जो है कंप्लीट हो गया है। अभी इसका जो है यहाँ पे पॉजिटिव निगेटिव का जो कनेक्शन है वो हम एक बार देख लेंगे। तो अभी गाइज हमारे यूएसबी ब्लूटूथ कार्ड को पावर देने के लिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे अठहत्तर ज़ीरो पाँच जो पावर रेगुलेटर आईसी है, यहाँ पे यूएसबी लिखा है और तीन पॉइंट दिए हुए हैं। तो हमारे तीन पॉइंट में से जो है हमें पहले नंबर के पॉइंट से कोई मतलब नहीं है, ये बोर्ड में से इनपुट जो है इस आईसी में जाता है बारह वोल्ट का। तो हमें जो मतलब है वो सेकंड नंबर के पॉइंट से और थर्ड नंबर के पॉइंट से। सेकंड जो है हमारा ग्राउंड का होता है, थर्ड जो है हमारा आउटपुट का होता है। तो इस तरीके से जो हमारी ब्लूटूथ यूएसबी की पावर लीड होती है वो उसमें देखिए एक ग्राउंड का वायर आपको दिखाई देगा। तो इस टाइप से एक ग्राउंड का वायर है और इस टाइप से एक जो है हमारा पॉजिटिव का वायर है। तो चलिए इसके कनेक्शन देखते हैं। तो बैक साइड में आप जाने के बाद में आप यहाँ पे अगर देख पाएंगे तो सीधे सीधे कनेक्शन है। मिडल ऑफ द थ्री पॉइंट, ये हमारी आईसी का टर्मिनल्स है, वन, ये वन टू और ये थ्री। तो यहाँ पे मिडल ऑफ द जो पॉइंट आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे हम सोल्ड कर देंगे हमारा ये ग्राउंड का वायर। तो चलिए फटाफट जो है इसको सोल्ड करते हैं।
तो ये हमारा सोल्ड हो गया है। उसके बाद में आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे जो ये थर्ड नंबर का पॉइंट है ये यहाँ से होके यहाँ तक आ रहा है। तो यहाँ पे जो है हम हमारा पॉजिटिव वोल्ट का जो है पॉजिटिव वोल्ट मिलेंगे, तो यहाँ पे जो हम इसको पॉजिटिव को सोल्ड कर देंगे। तो कुछ इस तरीके से। अब इस तरीके से जो है गाइज हमारा जो पावर का लीड जो है यहाँ पे कनेक्ट हो गया है। तो सीधा सीधा इसको क्या है, हम हमारे ब्लूटूथ आईसी में negative to negative, positive to positive देख के जो है इसको हम कनेक्ट कर लेंगे। ये हमारा इस टाइप से कनेक्शन हो गया गाइज। ये हमारे जो है पोटेंशियोमीटर का भी कनेक्शन हो गया वॉल्यूम से, जिससे हम वॉल्यूम कंट्रोल करेंगे। उसके बाद में यहाँ से जो है हमारे पावर आईसी का जो है मतलब जहाँ से पावर जाती है हमारे यूएसबी किट को, उसका भी कनेक्शन हो गया। अभी इसके बाद में हमारे खाली दो ही कनेक्शंस बाकी रहते गाइज। एक तो बास का पोटेंशियोमीटर हमको लगाना है, उसके बाद में जो हमारा बारह ज़ीरो बारह वोल्ट का ट्रांसफार्मर लगाना है। तो चलिए उसके भी कनेक्शन हम फटाफट देख लेते हैं। तो गाइज अभी हम कनेक्शन देखेंगे हमारे वूफर के पोटेंशियोमीटर के। वूफर मतलब जहाँ से हम वूफर का साउंड जो है, बास का साउंड जो है कंट्रोल कर पाएंगे। तो जस्ट इसको अगर आप पीछे से देखेंगे तो आपको दिखाई देगा यहाँ पे जो है तीन वायर का आपको कॉम्बो दिखाई देगा, रेड, ब्राउन और ब्लैक। तो ये वायर्स जो है हमारे पोटेंशियोमीटर में जाएंगे। तो यहाँ से जो आप देख पाएंगे इस तरीके का आपको एक पोटेंशियोमीटर लेना है। देखिए यहाँ पे हंड्रेड के का तीन पॉइंट का जो है मतलब सिंगल चैनल जो है पोटेंशियोमीटर लेना है। तो इसमें जो है आपका थर्ड नंबर का जो होता है यहाँ पे ग्राउंड होता है, और बीच में आप इन दोनों में से किसी को भी जो है आइदर यहाँ पे भी लगा सकते हैं, यहाँ पे भी लगा सकते हैं, या अल्टरनेट भी कहाँ पे भी चल जाएगा, इसका कोई उतना ये नहीं होता है। तो चलिए फटाफट जो है इसके कनेक्शन यहाँ पे जो है कर लेते हैं। तो गाइस देखिए कुछ इस तरीके से जो है हमारे कनेक्शन हो गए। ये हमारा ग्राउंड का हो गया। इसके बाद में हमारा ये इनपुट आउटपुट इसमें कुछ होता नहीं है, सीधा जो है कंट्रोल होता है पोटेंशियोमीटर से। तो रेड का हमने यहाँ पे लगा दिया फर्स्ट नंबर पे, ब्राउन का जो है सेकंड नंबर पे लगा दिया। इसको आप अल्टरनेट भी कर सकते हैं अगर आपका पोटेंशियोमीटर जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में काम करे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पोटेंशियोमीटर का। अभी हमारा फाइनल कनेक्शन बाकी रहता है जो है हमारा ट्रांसफार्मर का। तो चलिए ट्रांसफार्मर के भी कनेक्शन जो है फटाफट हम कर लेते हैं। तो यहाँ पे तीन पॉइंट दिए हुए हैं, मतलब बारह वोल्ट, ज़ीरो वोल्ट, बारह वोल्ट, ऐसे हमको ट्रांसफार्मर लेना है। देखिए ये तीन एम्पियर का ट्रांसफार्मर में कॉपर में जो है हमारे पास अवेलेबल है। तो इसको जो है हम इस बोर्ड में कनेक्शन करेंगे बारह ज़ीरो बारह का। तो बैक साइड में जाने के बाद आपको तीन पॉइंट दिखाई दे रहे हैं। तो चलिए यहाँ पे जो है ईजिली इसको फटाफट सोल्ड कर देते हैं। तो कुछ इस तरीके से गाइज हमने जो है बारह ज़ीरो बारह ट्रांसफार्मर के भी कनेक्शन जो है यहाँ पे कर दिए हैं। तो चलिए इसको मैं थोड़ा सा आ, सेट करके जो है आपको टेस्टिंग करवाता हूँ कि हमारे कनेक्शन जो है प्रॉपरली हुए हैं कि नहीं हुए। तो चलिए इसको जो है फटाफट सेट करता हूँ। तो गाइज़ ये हो गया हमारा टोटल 4.1 Amplifier Board का सेटअप। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये हमारा वॉल्यूम ट्यूनर हो गया, ये हमारा जो है बास ट्यूनर हो गया। तो चलिए इसको जो है ऑन ऑन करते हैं और कनेक्ट करके देखते हैं कि हमारे कनेक्शन प्रॉपरली हुए कि नहीं।
Bluetooth mode.
तो यहाँ पे देखिए ब्लूटूथ मोड हमारा ऑन हो गया और पेयर भी हो गया। तो चलिए इसका साउंड जो है टेस्ट करते हैं। अभी जो है हमिंग थोड़ा सा कर रहा है इस किट की वजह से, क्योंकि लो क्वालिटी किट जो है मैं इसमें यूज़ किया हूँ। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, इसको ब्लूटूथ कनेक्ट हो गया, इसका साउंड टेस्ट करके देखते हैं। तो यहाँ से देखिए गाइस, इसका जो है साउंड कंट्रोल हो रहा है प्रॉपरली जितना हमें चाहिए। यहाँ से जो हमारा बास कंट्रोल हो रहा है, ठीक है, जब बास बढ़ाते हैं। तो गाइज़ ये थी हमारी 4.1 Amplifier Board की टेस्टिंग और डेमोन्स्ट्रेशन कि हम इसकी वायरिंग किस तरीके से कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो please do like share and subscribe to my YouTube channel. आप मुझे नेक्स्ट वीडियो भी सजेस्ट कर सकते हैं कि मैं इसके बाद आपको कौन सा वीडियो जो है पब्लिश करूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।